हेलो दोस्तों मेरे चैनल M.I.C.S. Tech Education में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो कक्षा में मैं आपको CCC के नए स्लेबर्स पर आधारी कोश्चन्स लेकर आया हूँ इन कोश्चन्स में आपको future skill और cyber security related कुछ कोश्चन्स का एक pack मिलेगा इस कोश्चन्स को हल करने के बाद आपको CCC के नए स्लेबर्स की कुस्तो जानकारी हो ही जाएगी प्लस दूसरी चीची इन में वे कोश्चन्स सामिल किये गए हैं जो पिछले paper में आपको पूछे गए था आए तो शुरू करते हैं आपको मैं बताना चाहता हूँ कि अगस्त के paper में एक नया lesson भी CCC के paper में शुरू हो गया है जिसको बोलते है future skill and cyber security तो उस पर कुछ topics दिये हुए हैं उन topics को मैंने इस अपने वीडियो में cover किया है तो देख लेते हैं क्या क्या हूँ future skill क्या है cyber security, internet of things, big data, analytics, cloud computer, virtual reality इन पर कुछ questions लेकर आया हूँ मैं और इन questions को पढ़ने के बाद आपको CCC का paper जो आने वाले महिनों में होने वाले हैं उन में काफी कुछ समझ में आ जाएगा चलिए तो शुरू करते हैं सबसे पहले प्रश्नी के और future skill portal किसके द्वारा बन आया गया चलिए अगले प्रश्नी के और बढ़ते हैं future skill portal कब विक्सित हुआ मैंने इसको कब शुरुआत हुई इसकी तो 19 फर्विरी 2018 इसका सही आंसर है अगले प्रश्नी के और बढ़ते हैं पहला आयोटी डिवाइस कौन सा था तो इस कौन सा एक ATM मशीन इसको जाने से पहले मैं एक थोड़ा आपको आयोटी के बारे बढ़ा दूँ यह इसका पूरा नाम है internet of things यह एक ऐसी technology है जो भविश में प्रयोग होगी और इसमें किया था तो इसका अंसर है केविन ऑस्टन इन्हों सबसे पहले इसकी परिवाशा और इसको प्रयोग किया था आगे बढ़ते हैं आईोटी में किन चुनोतियों और जोखिमों पर विचार किया जाना चाहिए मतलब यह है कि क्या-क्या इसकी चुनोतियां हैं और किन-किन च लेकि IOT में ये चीज़े भी जरूरी है चलिए आगे बढ़ते हैं निम्न में से Cyber Security खत्रे का एक प्रकार नहीं है Cyber Security का खत्रा क्या-क्या है वाइरस आ जाते हैं Trozen Horse भी एक प्रकार का वाइरस ही है Phishing भी एक Cyber Security का खत्रा है Piracy यानि कि CD को Copy करना Data की Copy कर लेना ये Piracy Cyber Security के अंतरगत नहीं आती अगले प्रशन की और बढ़ते हैं इन में से क्या Big Data से संबंदित है तो आप देख पा रहे होंगे Structured Data Only और B में Produce YouTube Hive इसका अंसर है ये तीनों सही है इसका मतलब उप्रोक्त सभी भारत में Bitcoin खरीदने का सर्वत्म तरीका क्या है तो सर्वत्म तरीका ये तीनों ही है कि Coinbase Unicorn और Local Bitcoins उप्रोक्त सभी इसका अंसर होगा अगले प्रशनी के और बढ़ते है Cloud Storage Service देने वाली website के नाम तो ये तीनों ही website आपकी Google Cloud Service देती है अगले प्रशनी के और मतलब इसका अंसर तो पहले बता दूँ मैं आपको उप्रोक्त सभी इसका अंसर है D अगले प्रशनी के और बढ़ते है HTTP S में S का क्या मतलब है तो इ अगले प्रशनी के और बढ़ते हैं अगले प्रशनी को देखते हैं सूचना सुरक्षा प्रबंधन प्रणाली के लिए निम्न में से कौन सा ISO standard है तो इस कांसर है D ISO 27001 एक कंप्यूटर वाइरस को पहचान को रोकने के प्रयास में एंटी वाइरस प्रोग्राम पर सक्री र प्रकार बनाना चाहिए आप लोग आपने Gmail का पासवर्ड या ने किसी ID के पासवर्ड बनाये होगो तो आपको पता होगा लेकिन फिर भी मैं बताते हूं इसका अंसर है B कम से कम 8 अक्षरों का जिसमें एक नमबर हो कम से कम एक अक्षर स्मॉल में और एक अक्षर कैपिटल में होना चाहिए और एक विशेस अक्षर भी तो वैसे इसमें भी है आंसर इसका कम से कम हाट अक्षर जिसमें नमबर और अक्षर का सयोजन हो फायरवाल का मुख काम क्या है तो मॉनिटरिंग करना, देखना कि कौन किस तरह का वायरस आ रहा है कौन हैकर आ रहा है, किस तरह की इन सब चीजों को देखने का काम फायरवाल का होता है यह एक प्रकार का सौफ्वेर है जो अपरेटिंग सिस्टम में बाचकर साथ जुड़ कर आ रहा है अगले प्रशनी के और बढ़ते हैं प्राक्सी सर्वर का प्रयोग किया जाता है किस कारे के लिए तो इसका अंसर है ए अनाधिकरत उप्योग करताओं के खिलाब सुरक्षा प्रदान करने के लिए अगले प्रशनी के और बढ़ते हैं आई ओटी प्रणाली का मुख्य भाग निम्न में से क्या है तो इसका अंसर ये तीनों है नेटवर्क कनेक्शन, डेटा एस्टोरे और सेंसर ये तीनों चीज़ें उसमें डेटा एस्टोर भी होता है नेटवर्क इंटरनेट से या नेटवर्क से कनेक्ट भी होता है data storage भी होता है और sensor भी लगा होता है sense करने के लिए इसका अंसर है उप्रोक्त सभी अगले परश्चन के और बढ़ते हैं big data के मुख घटक क्या है big data map reduce hd vs और yarn यह उप्रोक्त सभी इसका अंसर है big data का मतलब मैं आपको बता दूँ big data का मतलब ऐसे data जैसे youtube है या facebook है इनसे जो data collect हो रहा है वो भी structured या इनstructured उनको collect करने के लिए जो services हैं वो big data कहलाती है उनको synchronize करना उनको store करना उसमें से data को filter करना कि कौन सा data important है कौन सा unused है उसको हटाना खेर आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण के और big data analytics की विभीन विशेस्ताएं क्या है तो open source होना चाहिए accessibility होनी चाहिए data recovery उपरोग सभी इसका अंसार है यानि तीनों ये चीजें इसमें आपको ये पता भी चलिया गए big data के बारे में big data open source होना चाहिए चलिए अगले प्रश्ण को बढ़ते हैं virtual reality के बारे में सबसे पहले अपने सुझाओ प्रकट किस ने किये थे मतलब तो इवान सुथर्ड लेंड ने किये थे आपको ये नाम भी थोड़ा सा नया लग रहा होगा और इसका अंसर ही B है तो दोस्तों मैंने ये जो वीडियो बनाया था कुछ नए प्रस्ण लाया था और कुछ नए टापिक virtual reality, cloud computing और आपके big data इस तरह के कुछ questions मैंने आपको सामने रखे हैं और आपको वीडियो कैसा लगा comment box में ज़रूर बताइएगा अगर आपको वीडियो पसंद आता है और अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को subscribe ज़रूर करिएगा और आने वाले YouTube वीडियो में मैं आपके सामने triple C से related और अच्छे questions लाने की कोशिश करूँगा तो thank you दोस्तों